नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे अंचल कार्यालय से या किसी भी कार्यालय से अपने जमाबंदी से संबंधित या नामांतरण वाद से संबंधित संपूर्ण अभिलेख या रिकॉर्ड की प्रमाणित छाया प्रति भी ली जा सकती है। मैंने प्रति ली है, आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ। यह उसी का जवाब है, उसके साथ यह प्रति संलग्न है। आप लोग बिना स्किप किए हुए पूरा वीडियो को अवश्य देखेंगे, जिससे आप पूरी तरह समझ सकेंगे किस प्रकार rti लगाकर नामांतरण वाद, दाखिल खारिज, मोटेशन या किसी अभिलेख की संपूर्ण प्रति अभिप्रमाणित कर ली जा सकती है। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य करेंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके। मैंने अंचल कार्यालय में एक rti लगाई थी, यह उसी का जवाब है, आप लोग देखें। उसका जवाब में अंचल कार्यालय आलमनगर पत्रांक कितना सेवा में, यह मेरा नाम और पूरा पता है, आलमनगर, दिनांक छः एक उन्नीस को यह मुझे rti के माध्यम से पूरे अभिलेख की प्रमाणित छाया प्रति दी गई है। विषय rti के अंतर्गत मांग की गई सूचना का प्रेषण। उपरोक्त विषय संबंध में कहना है कि rti के आवेदन मांग की सूचना निम्न रूपेण भेजी जा रही है। मांगी गई सूचना नामांतरण के संख्या पंद्रह सौ पंचानवे सत्रह एवं छः सौ पचास दो हज़ार दो तीन के पूरे अभिलेख के रिकॉर्ड की प्रमाणित फोटोकॉपी चाहिए। यह मैंने मांग की थी। यह उत्तर में जवाब आया, नामांतरण वाद संख्या इतना एवं इतना की छाया प्रति पूरे अभिलेख की संलग्न कर भेजी जा रही है। यह अंचलाधिकारी का हस्ताक्षर था तत्कालीन, यह मोहर था और यह वहाँ के बड़ा बाबू का साइन है। इस प्रकार कर अंचल कार्यालय से मैंने संबंधित वाद से संपूर्ण अभिलेख की प्रमाणित प्रति ली थी। सभी पेज अभी प्रमाणित हैं, देखें सभी पेज में दस्तखत और मोहर है, आप लोग अच्छी तरह देख लें। यह पूरा अभिलेख का रिकॉर्ड है, जिसमें भी मोहर दस्तखत है, इसमें भी है, आप लोग देखें। इस प्रकार कर अभिप्रमाणित प्रति दी गई है, सभी पेज अभी प्रमाणित है, इसलिए आप लोग भी rti के तहत यदि कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो उनका सभी प्रति अभी प्रमाणित कर लेनी चाहिए, जिससे आप किसी भी जगह उसे साक्ष्य के रूप में प्रस्तुत कर सकें। आप लोग देखें, यह सभी पेज में मोहर और दस्तखत है, इसमें भी है। इस प्रकार हम लोग rti लगाकर किसी भी संबंधित विभाग में संबंधित अभिलेख के संपूर्ण संचिका अभिलेख की छाया प्रति ले सकते हैं। आशा है आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे। ध्यान रखेंगे, यदि सभी प्रति अभिप्रमाणित नहीं दी जाती है तो इसके लिए अपीलवाद या शिकायतवाद अवश्य दायर करें, क्योंकि हर साक्ष्य को अभिप्रमाणित कर अवश्य प्रस्तुत किया जा सकता है। जय हिंद।